प्रसनावली 5.1 के पहले कोश्चन का 3 तथा 4 प्रसन हम लोग इस विडियो में समझ के साथ करने वाले हैं पहला तथा दुसरा हम लोगों ने इसके पहले वाले विडियो में समझ लिया है तो चलिए आये 3 तथा 4 प्रसन करते हैं इसरा प्रस्ण आसान है प्रतेक मीटर की खुदाई के बाद एक कुवा खोधने में आई लागत जबकि प्रथम मीटर की खुदाई के लिए लागत बढ़ती जाती है, तो जो स्रेड़ी प्राप्त होगा, एपी में होगा कि नहीं होगा ये पतलाना है तो प्रथम मीटर की खुदाई की लागत जैसे पहले में था प्रथम किलो मीटर का किराया 15 रुपया तो यहां प्रथम मीटर की खुदाई लागत है 150 रुपया अब दूसरे मीटर की खुदाई की लागत तो दूसरे मीटर की खुदाई की लागत है एक सो पचास प्लस पचास बराबर दो सो अब तीसरे मीटर की खुदाई की लागत तो दो सो प्लस पचास बराबर दो सो पचास रुपया तो तीन प्राप्त हो गया हमें अब प्राप्त स्रेड़ी तो प्राप्त स्रेड़ी 150,200,250 डॉट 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 आगे बढ़ता जाएगा तो यहां फिर निकालेंगे पदांतर A2 माइनस A1 बराबर 200 माइनस 150 200 माइनस 150 इसके ठीक बाद वाले से पहला वाला घटाया जाता है कहीं भी तो बराबर आएगा तो A2 में है A3 माइनस A2 बराबर 250 माइनस 200 तो यह भी आया 50 यहां हम देख रहे हैं A2 माइनस A1 बराबर A3 माइनस A2 यह दोनों क्या है बराबर है तो प्राब्च्रेड ही AP में है यह होगा चोथा नमबर प्रस्ण है खाते में प्रतेक वर्ष का मिस्रधन जबकि 10,000 रुपया की रासी 8% बारसिक ब्याज की दर से चक्रबिर्धी ब्याज पर जमा की जाती है तो यहां अस्पष्ट है ब्याज चक्रबिर्धी है और सलाना सन्योजित है तो प्रारंभी रासी कितना दिया हुआ है 10,000 पहले वर्ष के अंत में मिस्रधन अर्थात एक साल बार सुत्र होता है मुल्धन गुना एक जोड़ दर बटा सो और पावर होता है वर्ष तो मान बैठाएंगे पहले वर्ष में मिस्रधन मुल्धन कितना है 10,000 और ब्रैकिट में होगा 1 प्लस 8 बाई 100 कटेगा 2 यहां 25 तो 10,000 गुना 25 जोड़ 2 बटा 25 यह 25 से गुना हो जाएगा तो 25 पलस 2 बटा 25 तो 25 से कट जाएगा यह 10,400 चार सो गुना 27 दस हजार 800 रुपया पहले वर्ष के अंत में मिस्रधन हुआ चलिए एक और निकालते हैं दूसरी वर्ष के अंत में मिस्रधन तो 10,000 गुना एक जो 10 बटा 100 होता है 10 है 8 यहां 100 है और पावर बर्ष होता है तो बर्ष के जगा पर क्या हो गया दो हो गया अब 10,000 पलस 25 पलस 2 बटा 25 यह कट के वही हो गया पावर केवल बढ़ गया है तो 27 बटापचीस का स्क्वायर हुआ और यहां हुआ 10,000 अर्थात 27 बटापचीस गुना 27 बटापचीस दो बार होगा तो यहां 16 गुना 729 यह कालकूलेशन करके यह आएगा आप देखे लेंगे इसको 16 गुना 729 यह 16 है और 27 27 का 729 बटापचीस बराबर 11,664 यह हुआ दुसरे परस के अंतर तो प्रापच स्रेड़ी 10,000 दस आजार आठ सो 11,664 यह हुआ अब सारव अंतर निकाल लेंगे बराबर आएगा तो AP में है नहीं आएगा तो AP में नहीं है A2 माइनस A1 बराबर 10800 माइनस 10,000 बराबर 800 A3 माइनस A2 बराबर ये होगा 11,664 माइनस 10,800 तो घट के 864 यहां असपस्ट है कि ये 800 है ये 864 है तो A2 माइनस A1 बराबर नहीं है A3 माइनस A2 के ठीक है तो जब बराबर नहीं है तो ये जो स्रेढ़ी प्राप्त हुई है यह AP में नहीं है क्योंकि AP में स्रेढ़ी तभी होगी जब सारव अंतर समान होगे तो इस तरह से पहला में चार प्रस्न थे, चारों प्रस्न समाथ हुए, आपको समझ में आया की नहीं आया, कॉमेंट आप जरूर करेंगे, धन्य बाद